हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का SUMIT RANA BSc CLASSES में स्वागत है। बेटा आज इस लेक्चर में हम बात करेंगे planck's quantum theory की। क्या होती है planck's quantum theory? आप लोगों ने इसको 11th स्टैंडर्ड में बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। तो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग ये बताया गया है कि जो भी आपकी एनर्जी है, जो भी आपकी एनर्जी है वो एनर्जी का कोई भी फॉर्म हो सकता है। ये एनर्जी जब किसी मीडियम में ट्रेवल करती है, ये किसी भी मीडियम में जब ट्रेवल करती है तो ये ये कंटिन्यूअस फॉर्म में ट्रेवल नहीं करती है, ये कंटिन्यूअस फॉर्म में ट्रेवल नहीं करती है, बल्कि ये एनर्जी छोटे-छोटे पैकेट्स की फॉर्म में ट्रेवल करती है। ये एनर्जी जो होती है वो छोटे-छोटे पैकेट्स की फॉर्म में ट्रेवल करती है। इन पैकेट्स को, इन पैकेट्स को यहां पर कहा जाता है आपका क्वांटा। क्या बोला जाता है? क्वांटा बोला जाता है। अगर ये एनर्जी लाइट एनर्जी है, अगर ये एनर्जी लाइट एनर्जी है, लाइट एनर्जी है, तब इन पैकेट्स के लिए जो वर्ड लग जाएगा वो लगेगा आपका फोटॉन्स। क्लियर? तो प्लांक का कहना है कि कोई भी एनर्जी हो और वो एनर्जी का कोई भी फॉर्म हो, अगर वो किसी मीडियम में ट्रेवल कर रही है या किसी मीडियम द्वारा एब्जॉर्ब हो रही है या किसी मीडियम से वो एमिट हो रही है, तो वो कभी भी कंटिन्यूअस फॉर्म में ये घटना नहीं होगी, बल्कि वो एनर्जी हमेशा पैकेट्स की फॉर्म में एब्जॉर्ब होगी, एमिट होगी और ट्रेवल करेगी। इन एनर्जी के पैकेट्स को यहां पर क्वांटा बोला गया है। क्या बोला गया है? क्वांटा बोला गया पैकेट्स को। अगर एनर्जी का एक पैकेट है, एनर्जी का अगर एक पैकेट है तो इस एक पैकेट के लिए वर्ड लग जाता है क्वांटम। ध्यान रखना, अगर आपका एनर्जी का एक पैकेट है तो इसके लिए वर्ड लगा देते हैं क्वांटम। और एनर्जी के अगर बहुत सारे पैकेट हैं, एनर्जी के बहुत सारे पैकेट्स हैं, तो उनके लिए वर्ड लगा दिया जाता है क्वांटा। अगर ये लाइट के केस में, अगर वो एनर्जी प्रकाश के रूप में चल रही है, तो इन पैकेट्स को हम लोग क्या कहते हैं? फोटान कहते हैं। क्या बोलते हैं? फोटान कहते हैं। अब बात आ रही है कि इनकी एनर्जी कितनी होती है, तो आपको बताना चाहेंगे कि एक फोटान की वन फोटान ले लें या वन आपका क्वांटम ले लें, समझ में आ रहा ना? एक फोटान या एक क्वांटम की जो एनर्जी होगी वो फोटान की फ्रीक्वेंसी, उसकी आवृत्ति के अनुक्रमानुपाती होती है। इसको हटाएंगे तो यहां पर एच आएगा और यहां पर आपका हो जाएगा न्यू। तो ध्यान रखना हमेशा जीवन पर्यंत के लिए कि फोटान या क्वांटा या क्वांटम की जो एनर्जी होती है वो हमेशा एक फोटान की एनर्जी होती है ई बराबर एच न्यू। अब बात आती है कि इसको एग्जाम में किस तरीके से लिखा जाएगा, तो इस तरीके से हेडिंग डालेंगे। 1901 में ये प्रपोज की गई थी थ्योरी। क्या स्टेटमेंट कह रहा है? स्टेटमेंट कह रहा है कि रेडिएशन एनर्जी, जो विकिरण ऊर्जा है, वो कंटिन्यूअस फॉर्म में ना तो एब्जॉर्ब होती है ना ही रेडिएट होती है, बल्कि इसका एब्जॉर्प्शन यानी अवशोषण या इमिशन एनर्जी के स्मॉल पैकेट्स की फॉर्म में होगा। जो भी एनर्जी रेडिएट हो या एमिट हो या ट्रेवल करेगी वो हमारे हमेशा स्मॉल पैकेट्स में होगी। इन्हें क्वांटा कहते हैं। इनको क्या बोलते हैं? क्वांटा कहते हैं। अगर ये लाइट के केस में है, अगर लाइट के केस में अगर एनर्जी है तो इन पैकेट्स को हम लोग क्या कहेंगे? फोटान कहते हैं। क्या बोलते हैं? फोटान कहते हैं। क्लियर? नेक्स्ट स्लाइड में अगर हम एनर्जी ऑफ वन फोटान, एक फोटान या एक क्वांटम की एनर्जी कैलकुलेट करें तो यहाँ पर एनर्जी ई प्रोपोर्शनलिटी का साइन आ जाएगा यहाँ पर और हो जाएगा न्यू। तो ई अनुक्रमानुपाती न्यू, प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाएंगे, एच आ जाएगा और ये हो जाएगा न्यू। न्यू यहाँ पर क्या है? फ्रीक्वेंसी ऑफ फोटान या फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशन, क्लियर, या फ्रीक्वेंसी ऑफ द क्या कह सकते हैं आपका क्वांटम भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर ई प्रोपोर्शनलिटी साइन एच आ जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा ई बराबर एच न्यू। ये हमारी एनर्जी कहलाती है वन फोटान की। ये किसकी आपकी एक फोटान या एक क्वांटम की एनर्जी है। यहाँ पर एच आपका प्लांक्स कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू होती है 6.62 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर जूल सेकेंड। अगर किसी सिस्टम से, अगर किसी बॉडी से कितने फोटान्स निकल रहे हैं, एन फोटान्स निकल रहे हैं, एन पैकेट्स निकल रहे हैं, ऐसी कंडीशन में टोटल एनर्जी हो जाएगी ई बराबर एन एच न्यू, क्योंकि एक फोटान या एक पैकेट का एनर्जी कितना होता है एच न्यू। अगर वहां से एन निकल रहे हैं तो टोटल एनर्जी हो जाएगी ई बराबर N H nu. Clear? Next आगे यहां पर अगर हम न्यू को हटाएं तो न्यू बराबर होता है सी अपान लैम्डा, फ्रीक्वेंसी को सी और लैम्डा के टर्म में लिखा जा सकता है। क्लियर? तो यहाँ पर हो जाएगा एच सी अपान लैम्डा। यहाँ पर वन अपान लैम्डा को न्यू बार लिखा जाएगा, न्यू बार यहाँ पर कहलाता है वेव नंबर। तो यहाँ पर फार्मूला बन जाएगा ई बराबर एच सी न्यू बार। ये न्यूमेरिकल में काफी काम आने वाला है। आगे देखिए लास्ट स्टेटमेंट में यहाँ पर क्या लिखेंगे कि एनर्जी एमिटेड और एब्जॉर्ब बाय ए बॉडी, किसी बॉडी द्वारा चाहे एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही हो चाहे एनर्जी रेडिएट हो रही हो, ये हमेशा can be either one quantum, ये एक क्वांटम के बराबर होगी। एक क्वांटम का अर्थ है, एक क्वांटम का अर्थ है कि ये हमेशा एच न्यू के बराबर होगी। किसके बराबर होगी? ये एच न्यू के बराबर होगी। तो एनर्जी एमिटेड और एब्जॉर्ब बाय ए बॉडी, किसी बॉडी द्वारा एनर्जी एब्जॉर्ब या एमिट होगी, can be either one quantum. One quantum का अर्थ है एच न्यू, समझ में आ रहा ना? अगर वहां से किसी सिस्टम द्वारा अगर बहुत सारे फोटान या एनर्जी के बहुत सारे पैकेट निकल रहे हैं तो ऐसी कंडीशन में एनर्जी आपकी हो जाएगी, लिखा any whole number multiple of the H nu. कहने करते हुआ है कि अगर वहां से वहां से, क्योंकि एक फोटॉन का एनर्जी कितना है एच न्यू। अगर हम आप इसके मल्टीपल निकालें तो मल्टीपल कितना हो जाएगा आपका H nu, two H nu, three H nu, four H nu, five H nu. Clear. इस तरीके से ये हमारे क्या हो जाएंगे, ये हमारे आपके मल्टीपल बनेंगे एनर्जी के। कहने का अर्थ हुआ अगर किसी सिस्टम से 10 फोटॉन निकल रहे हैं, 10 पैकेट्स निकल रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में एनर्जी कितनी हो जाएगी टेन एच न्यू। एक पैकेट, जो एक पैकेट एक बंडल है वो कितना एनर्जी रख, रख रहा है आपका एच न्यू। अगर वहां से 10 निकल रहे हैं तो टेन एच न्यू, अगर वहां से एन फोटॉन्स निकल रहे हैं तो कितना हो जाएगा एनर्जी, ई बराबर आपका एन एच न्यू। क्लियर, उम्मीद है यहां तक क्लियर हुआ होगा। नीचे लिखा है कि एनर्जी इमिटेड और एब्जॉर्ब, जो एनर्जी एमिट या एब्जॉर्ब होगी वो कितनी हो जाएगी आपका एन एच न्यू। ऐसा मान के चल रहे हैं कि सिस्टम से कितने फोटॉन कितने पैकेट्स निकल रहे हैं एन, तो ऐसी कंडीशन में एनर्जी एब्जॉर्ब एमिट कितनी होगी एन एच न्यू। यहाँ पर न्यू को हटाएंगे, सी अपान लैम्डा हो जाएगा, सी अपान लैम्डा, तो फाइनल एनर्जी कितनी हो जाएगी ई बराबर N H C upon lambda. यहाँ पर एन हमारे सिंपल नंबर्स हैं, क्लियर, क्योंकि जब आप कभी भी एच न्यू के मल्टीपल निकालेंगे तो इन्हीं नंबर से मल्टीप्लाई की जाती है, तब आपके क्या निकलते हैं आपके multiple H nu, two H nu, इस तरीके से ये मल्टीपल आपके कैलकुलेट किए जाते हैं। क्लियर। यहाँ पर एनर्जी इज क्वांटाइज्ड, यहाँ पर ये बोला गया कि एनर्जी क्वांटाइज्ड है। क्वांटाइज्ड इसीलिए कहा गया है कि यहाँ पर एनर्जी जो है वो आपके नंबर्स में, होल नंबर्स में है, दशमलव में नहीं है, इसलिए इसको क्वांटाइज बोला। क्वांटाइज का वैसे मीनिंग होता है कि जिसको तोड़ा ना जा सके। क्लियर, उम्मीद है यहां तक क्लियर हुआ होगा। आगे देखिए, जैसे ये लिखा है 0.5 H nu, 1.5 H nu, 2.5 H nu, इस टाइप की एनर्जी ना तो एब्जॉर्ब होगी, ना तो उसका एब्जॉर्प्शन होगा और ना ही उसका इमिशन होगा। ये एनर्जी हमारी क्वांटाइज्ड एनर्जी नहीं बोली जाती है। क्लियर, इतना क्लियर हो गया आप लोगों का। जैसे मान लीजिए आप दुकान पे अगर एक अंकल चिप्स का पैकेट लेने गए हो तो कभी भी वो आपका पैकेट 1.5 नहीं मिलेगा, 2.5 नहीं मिलेगा, 5.5 नहीं मिलेगा, वो हमेशा आपका या तो 1 मिलेगा या 2 मिलेगा या 3 मिलेगा या 4। ये जो नंबर्स हैं इन्हीं को बोलते हैं क्वांटाइज्ड। क्लियर। अब बात आ रही कि इस थ्योरी से किसको एक्सप्लेन किया गया है, तो Planck's Quantum Theory से ब्लैक बॉडी रेडिएशन को एक्सप्लेन किया गया है और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ये दो घटनाओं को Planck's Quantum Theory से एक्सप्लेन किया जाता है। यहाँ पर मैंने नोट पॉइंट लिखा है, नोट पॉइंट में लिखा है कि जो Planck quantum theory of radiation है इसको आइंस्टीन ने 1905 में दोबारा एक्सप्लेन किया था। अब इसमें क्या-क्या इसमें पास्टुलेट्स हैं वो हम लेक्चर थर्ड में डिस्कस करेंगे। क्लियर।